जहाँ पे FX3 का प्राइस आपका तीन लाख नब्बे, तीन लाख निन्यानवे हज़ार का है, वहीं पे इस कैमरे का प्राइस मुश्किल से एक लाख नब्बे हज़ार है। जी हाँ दोस्तों, मैं पैनासोनिक की बात कर रहा हूँ। तो आज की वीडियो में दोनों कैमरा के फीचर्स कंपेयर करेंगे, photo feature, ergonomic, film making feature, और देखेंगे कि आखिर आपके लिए कौन सा कैमरा सही रहेगा, कौन सा वैल्यू फॉर मनी रहेगा। सबसे पहले तो दोनों कैमरा के अर्गोनॉमिक्स की बात कर लेते हैं। दोनों कैमरा ही फुल फ्रेम सेंसर के साथ आते हैं, लेकिन अगर आप मेगापिक्सल काउंट की बात करें तो दोनों कैमरा के मेगापिक्सल में बहुत डिफरेंस है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। दोनों कैमरा की body highly durable magnesium alloy material की बनी हुई है, जहाँ पे FX3 जो है वो आपका डस्ट और मॉइस्चर रेजिस्टेंट बॉडी और सीलिंग के साथ आता है। वहीं पे जो S5ii X है इसमें आपको थोड़ी सुपीरियर सीलिंग मिलती है। इसमें डस्ट और मॉइस्चर रेजिस्टेंस के साथ साथ स्प्लैश रेजिस्टेंस भी मिलता है, जिसका मतलब यह है कि आप इस कैमरा को हार्श वेदर में, जैसे कि हल्की फुल्की बारिश या किसी ऐसे रेन फॉरेस्ट में आप काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे भी इस कैमरा को बिंदास यूज़ कर सकते हैं। अगर कैमरा के बॉडी डिज़ाइन की बात करें तो FX3 अपने जो सोनी का जो FX सिनेमा लाइन है उससे इंस्पिरेशन लेता है, तो इसकी बॉडी भी उसी तरीके से ग्रे कलर की बॉडी बनी हुई है जो कि इसके इनके सारे सिनेमा कैमरा की होती है। उसके अलावा FX3 में आपको बहुत सारे माउंटिंग होल जो है वो कैमरा की बॉडी में ही मिल, बन, मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपके काफ़ी पैसे बच सकते हैं। आपको अलग से केज लगाने की ज़रूरत नहीं है एक्सेसरीज़ को माउंट करने के लिए। वहीं पे हम अगर S5ii X की बात करें तो ये एक नॉर्मल मिररलेस स्टाइल कैमरा की बॉडी में आता है और इसमें आपको केज लगाना पड़ेगा। दूसरी चीज़ FX3 की बढ़िया ये है कि इसमें आपको टेली लाइट मिलती है। जब आप कैमरा रिकॉर्ड करते हैं तो जब भी कैमरा रिकॉर्ड कर रहा होता है तो इसके सामने एक लाइट होती है, वो रेड कलर की हो जाती है और वो जल रही होती है, इससे पता लगता है कि कैमरा अभी रिकॉर्ड कर रहा है। ये एक बहुत बढ़िया फीचर है। ये ऑप्शन भी आपको S5ii X में नहीं मिलेगा। आप किसी भी प्रोडक्शन में काम कर रहे हैं, आप जितना फास्ट काम करेंगे आपकी उतनी ज़्यादा वैल्यू होगी। जितना आप ज़्यादा टाइम लोगे अपनी चीज़ों को सेटअप करने में, उतना ही आपकी वैल्यू कम होगी। और इन चीज़ों में कैमरा के जो कस्टम बटन होते हैं वो बहुत हेल्प करते हैं। तो अगर हम बात करें कस्टम बटन की तो FX3 में आपको 12 कस्टम बटन और 3 मोड डायल मिलते हैं, जिनको आप कैमरा में किसी भी तरीके के शॉर्टकट को असाइन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम S5ii X की बात करें तो 13 कस्टम बटन, 2 जॉयस्टिक और 5 मोड डायल मिलते हैं। मतलब इसमें बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिल रहा है अगर आप FX3 से कंपेयर करें तो। एक एडवांटेज FX3 के साथ ये है कि जब आप ये कैमरा खरीदते हैं तो इसके साथ जो आपका कैमरा हैंडल है वो साथ में आता है, और हैंडल आपको सिर्फ स्टेबिलिटी नहीं देता बल्कि इसके हैंडल में आपका ऑडियो इंटरफेस लगा हुआ है जो कि हाई क्वालिटी ऑडियो को कैप्चर करने में मदद करता है। पैनासोनिक के साथ ऐसा कोई हैंडल नहीं आता। पैनासोनिक में भी exactly same audio interface available है मार्केट में जैसे सोनी के पास है, और उसको आप एक्स्ट्रा पैसे देके खरीद सकते हैं। बाय द वे, जितने भी प्रोडक्ट आप इस वीडियो में देखेंगे इनके मैं अमेजॉन के लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, तो अगर आपको इंटरेस्ट हो किसी चीज़ तो उन लिंक में जाके चेक कर सकते हैं। अगर हम पोर्ट्स की बात करें तो दोनों कैमरा ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। दोनों कैमरों में ही आपको माइक्रोफोन, का पोर्ट, हेडफोन का port, full size HDMI, USB C port मिल जाता है। बट FX3 में आपको एक एक्स्ट्रा माइक्रो USB पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं स्टिल यानी PHOTOGRAPHY वाले फीचर्स की। तो आप सबसे पहले तो रेजोल्यूशन की बात करते हैं। तो अगर जो आपका FX3 है वो 10.2 मेगापिक्सल का रेजोल्यूशन निकालता है, वहीं पे जो पैनासोनिक का S5ii X है इसमें आपको 24 मेगापिक्सल का रेजोल्यूशन मिलता है। दूसरी चीज़, अगर हम कंटिन्यूस फुल स्पीड मतलब बर्स्ट की बात करें कि एक सेकंड में कितनी फोटोज़ खींच सकते हैं, तो, तो जहाँ पे आपका FX3 continuous mode में एक सेकंड में 10 फोटो लेता है, वहीं पे S5ii X एक सेकंड में 30 फोटो लेता है, वो भी फुल रेजोल्यूशन, एक एक फोटो पूरी 24 मेगापिक्सल की। और ये वो इलेक्ट्रॉनिक शटर मोड में करता है क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनिक शटर का भी ऑप्शन है। अगर आप मैकेनिकल शटर यूज़ करना चाहते हैं तो आप एक सेकंड में 8 फोटो तक अपने S5ii X में ले सकते हैं। S5ii X में एक और बहुत ही इनोवेटिव यूनिक मोड है जो है सुपर रेजोल्यूशन। इसमें कैमरा 4 से 5 फोटो लेता है, कैमरा के अंदर ही उन फोटोज़ को मर्ज करता है और आपको एक सुपर हाई रेजोल्यूशन फोटो बना के देता है जो कि छियानवे नाइन्टी सिक्स मेगापिक्सल की होती है। इसको हम सुपर रेजोल्यूशन बोलते हैं। ऐसा कोई मोड आपको FX3 में देखने को नहीं मिलेगा। अब बढ़ते हैं इनके सिनेमा फीचर्स की तरफ और उनको आपस में कंपेयर करते हैं। लेकिन वहाँ जाने से पहले मैं आपको ये रिमाइंड कराना चाहता हूँ कि इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि एक कैमरा जो है वो डेडिकेटेड सिनेमा कैमरा है जो कि FX3 है, और जो दूसरा कैमरा है वो नॉर्मल हाइब्रिड कैमरा है। शुरू करते हैं वीडियो रेजोल्यूशन से, और जहाँ पे FX3 है वो आपका 4K UHD मतलब 4K के रेजोल्यूशन में अपनी वीडियो कैप्चर कर सकता है मैक्सिमम रेजोल्यूशन। वहीं पे जो Panasonic S5ii X है ये वॉपिंग 6K के रेजोल्यूशन में वीडियो कैप्चर कर सकता है। और यही नहीं दोस्तों, मार्केट में दो तरीके के 4K होते हैं, एक होता है UHD 4K और दूसरा होता है DCI 4K। वैसे तो दोनों में कोई खास अंतर नहीं होता, और अगर हाइट देखें तो दोनों का सेम फ्रेम हाइट होता है, लेकिन जहां अगर विड्थ की बात करें, वाइडनेस की बात करें, वहाँ पे जो DCI 4K है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा वाइड होता है। और इसीलिए कई बार कुछ प्रोजेक्ट जब आप प्रोफेशनल प्रोजेक्ट शूट करते हैं तो वहाँ पे उनकी रिक्वायरमेंट होती है कि उनको ट्रू 4K या सिनेमा 4K कैप्चर करना है, और वहाँ पे आपको ऐसे कैमरे की ज़रूरत पड़ती है जो UHD नहीं खींचता हो बल्कि DCI 4K खींचता हो, प्रॉपर ट्रू 4K खींचता हो। और वहाँ पे हमारा Panasonic S5ii X जो है वो काम में आता है, क्योंकि ये आपको प्रॉपर DCI 4K कैप्चर करने में हेल्प करता है।
दोस्तों, इस वीडियो की रिसर्च करते दौरान मेरे को पता लगा कि सोनी ने अभी अभी एक अपडेट भेजा है अपने कैमरा का, और इस अपडेट के थ्रू इन लोगों ने 4K DCI मोड भी FX3 में ऐड कर दिया है। तो जस्ट अ क्विक अपडेट।
अब बात कर लेते हैं क्रॉप की, कि आपको कितना क्रॉप देखने को मिलता है। तो जो FX3 है वो प्रीटी मच जितने भी फॉर्मेट, जितने भी रेजोल्यूशन है, सब में आपको प्रॉपर अनक्रॉप वीडियो देगा, जो कि एक बहुत बड़ा एडवांटेज है FX3 का। वहीं पे जो पैनासोनिक का S5ii X है, ये आप जब भी आप 4K 60 कैप्चर करने जाएंगे तो वहाँ पे आपको 1.5 टाइम क्रॉप देखने को मिलेगा, जिसको हम APS-C मोड के नाम से भी जानते हैं। अब इन दोनों कैमरों में बहुत सारी सिमिलैरिटी भी है जिनके ऊपर मैं जल्दी जल्दी जाना चाहूंगा। तो दोनों ही कैमरे में आपको 10 बिट 422 कलर मिल जाएंगे। दोनों ही कैमरों में आपको पिक्चर प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाता है। दोनों कैमरा ही all intra and long off mode में रिकॉर्ड कर सकते हैं। दोनों कैमरा में ही डुअल कार्ड स्लॉट आते हैं। इसके अलावा दोनों कैमरों में ही आपको इंटरनल फैन भी देखने को मिल जाता है जो इसकी हीटिंग को हेल्प करता है, हीटिंग को रोकने में, और कैमरा ओवर हीट नहीं होता। And last but not the least, दोनों कैमरों के ही auto focusing performance almost similar हो गई है पैनासोनिक में जब से नया ऑटो फोकस सिस्टम आया है। और एक और चीज़ जो दोनों कैमरों में है, पूरी सेटिंग फाइल जो है आपकी कैमरा की, आपने अपने कैमरा में जो जो कस्टम बटन, जो जो शॉर्टकट असाइन कर रखे हैं, उनका एक वो फाइल बना के आपके एसडी कार्ड में डालेगा, ताकि अगर आप कोई दूसरे कैमरे में काम करने जा रहे हैं तो वहाँ पे आप ये कार्ड लगाएं और उस सेटिंग को इंपोर्ट करें और आपका दूसरा कैमरा एकदम वैसा ही सेट हो जाएगा जैसे कि आपका ओरिजिनल कैमरा चलता था। तो ये ऑप्शन भी आपको दोनों कैमरों में देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं डिफरेंसेस की। तो सबसे पहले बात करते हैं स्लो मोशन, क्योंकि स्लो मोशन आज के टाइम में काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर माना जाता है अपने कैमरा में। और यहाँ पे FX3 थोड़ा सा ज़्यादा आगे निकलता है, क्योंकि FX3 में आप four K one twenty P slow motion record कर सकते हैं, वो भी बिना क्रॉपिंग वॉपिंग के। वहीं पे अगर हम अपने S5 की बात करें तो यहाँ पे आपको जो 4K है वहाँ पे सिर्फ 60p तक का स्लो मोशन देखने को मिलता है। हाँ, अगर आप फुल एच डी मोड में जाएँ तो वहाँ पे आप 180p तक स्लो मोशन रिकॉर्ड कर सकते हैं। ऑल्दो FX3 एक सिनेमा कैमरा है, लेकिन इसके अंदर अभी भी आपको शटर स्पीड का ऑप्शन मिलेगा। वहीं पे अगर हम अपने S5ii X की बात करें, जो कि सिनेमा कैमरा नहीं है, पैनासोनिक इसको सिनेमा कैमरा बना के बेच नहीं रहा, ये एक नॉर्मल हाइब्रिड कैमरा है, बट इसमें आपको शटर एंगल का ऑप्शन मिलेगा। ये वो ऑप्शन है जो सारे सिनेमा कैमरों में मिलता है और ये इस कैमरा को बहुत खास बना देता है। आप कभी भी किसी कमर्शियल प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होंगे जहाँ पे आपको as a B camera operator hire करा जाएगा और दूसरा कैमरा वहाँ पे अगर कोई ए आई अलेक्सा लगा है या कोई लगा है जिसमें शटर एंगल का ऑप्शन है, तो आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप अपने कैमरे का शटर एंगल उसके साथ मैच करें, और फिर वहाँ पे दिक्कत आएगी क्योंकि आपके पास यहाँ पे शटर स्पीड होगी ना कि शटर एंगल। तो ये एक बहुत ही बढ़िया फीचर है और मेरे हिसाब से अगर सोनी अपने इस कैमरा को सिनेमा कैमरा बोल रहा है तो ये तो ये सबसे पहला फीचर था जो इनको डालना चाहिए, जो कि इसमें मिसिंग है। अगेन, जैसे कि सोनी एक सिनेमा कैमरा है तो इसमें अच्छे खासे असिस्ट फीचर होने चाहिए थे सोनी की तरफ से, लेकिन नहीं है। इसमें अगर असिस्ट फीचर की बात करें तो आपको सिर्फ फोकस पीकिंग मिलता है, एक जीब्रा मिलता है, दूसरा लट मॉनिटरिंग मिलता है, फ्रेमिंग गाइड मिलती है, एंड दैट्स इट. इसके अलावा यहाँ पे कोई भी असिस्ट फीचर नहीं है। वहीं पे अगर आप Panasonic S5ii X की बात करें तो यहाँ पे आपको सारे प्रोफेशनल असिस्ट फीचर मिलते हैं, wave form monitor, vector scope, false colour जो कि एक व्यूइंग लट की मदद से आप इसमें लगा सकते हो, लट सपोर्ट, फ्रेमिंग गाइड, मतलब आप और ऐसी कोई भी इसमें टूल नहीं है जो इसमें मिसिंग हो। तो मेरे को डाउट हो जाता है कि कौन सा सिनेमा कैमरा है और कौन सा हाइब्रिड कैमरा है। सोनी जो एक सिनेमा कैमरा है वहाँ पे सारे जो की असिस्ट फीचर है जो एक सिनेमेटोग्राफर यूज़ करता है। आप किसी प्रोफेशनल शूट में जाओगे तो आपका एक्सपोजर एक्यूरेटली सेट होना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो टूल्स हैं आपका वेव फॉर्म हो गया या फॉल्स कलर हो गया, ये सिनेमेटोग्राफर्स बहुत अक्सर यूज़ करते हैं, मतलब इन्हीं पे रिलाई करते हैं। कुछ सिचुएशन ऐसी होती है जहाँ पे आप सिर्फ कैमरा की बॉडी ही यूज़ कर सकते हो, वहाँ पे ये जो इनबिल्ट फीचर है ये बहुत काम करते हैं और इस मामले में पैनासोनिक S5 काफ़ी बेहतर है मैं कहूँगा, अगर हम FX3 से कंपेयर करें तो। अगर रॉ वीडियो कैप्चर की बात करें तो दोनों कैमरा ही रॉ वीडियो कैप्चर कर सकते हैं। जहाँ पे FX3 है आपका, ये सिर्फ एक्सटर्नल रॉ रिकॉर्ड कर सकता है, मतलब आपको एक एक्सटर्नल रिकॉर्डर जैसे कि एटोमिस निंजा है, ये अपना कैमरे के साथ लगाना पड़ेगा और फिर आप रॉ आउटपुट उसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं Panasonic S5ii X में क्या है कि आप इंटरनली रॉ रिकॉर्ड कर सकते हैं, और यही नहीं, आप रॉ के अलावा प्रोरेस भी रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है अगर हम वीडियो फॉर्मेट की बात करें। और इसमें आपका SSD लगने का ऑप्शन है, तो Panasonic S5X में आप एक Samsung T5 एक छोटी सी SSD लेके आप डायरेक्टली उसको लगा सकते हो और आपको कोई एक्सपेंसिव SD कार्ड या मेमोरी कार्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आपका कैमरा डायरेक्टली आपकी वीडियो उस SSD में रिकॉर्ड करेगा। ऐसा ऑप्शन आपको FX3 में नहीं मिलेगा ये रिकॉर्डिंग का। दूसरी चीज़, अगर हम रॉ रिकॉर्डिंग फॉर्मेट की बात करें तो जहाँ पे आपका FX3 में आपको सिर्फ प्रोरेज रॉ का ऑप्शन है रिकॉर्डिंग का, वहीं पे जो पैनासोनिक है यहाँ पे आपको प्रोरेज रॉ भी मिलेगा, नॉर्मल प्रोरेज भी मिलेगा और ब्लैक मैजिक रॉ का भी ऑप्शन मिलेगा। और ब्लैक मैजिक रॉ का ऑप्शन मिलना एक बहुत ही बढ़िया, बहुत ही किफ़ायती है, क्योंकि रॉ का जो फाइल साइज है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत जल्दी, मतलब आप आधे घंटे का शूट करोगे तो पता लगा आपकी दो टीबी की हार्ड ड्राइव भर गई, और जितना आपको और स्टोरेज चाहिए होगा तो और स्टोरेज का मतलब है और पैसा। ब्लैक मैजिक रॉ की खासियत ये है कि ये आपको रॉ कॉडेक की सारे फीचर, सारे फंक्शनैलिटी देता है, लेकिन ये बहुत लाइट वेट होता है, तो बहुत स्पेस बच रहा है, मतलब बहुत पैसा बच रहा है। और अच्छी बात यह है कि पैनासोनिक हमको दोनों ऑप्शन दे रहा है, वो हमको फोर्स नहीं कर रहा है कि आपको ब्लैक मैजिक रॉ ही रिकॉर्ड करना है, आपकी मर्जी है, आपको प्रोरेज हाई क्वालिटी रिकॉर्ड करना है, रॉ रिकॉर्ड करना है, आप वो कर सकते हो। बट एक ऑप्शन ब्लैक मैजिक रॉ का भी है, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। दोनों कैमरा में आप कस्टम लट अपलोड कर सकते हैं, जहाँ पे FX3 में आप 16 कस्टम लट अपलोड कर सकते हैं, वहीं पे जो अपना पैनासोनिक है यहाँ पे आप 10 कस्टम लट अपलोड कर सकते हैं। पैनासोनिक S5 में आपको एक डेडिकेटेड एनामॉर्फिक सपोर्ट मिल जाता है, लेंस सपोर्ट, जो कि आपको अपने कैमरा के साथ एनामॉर्फिक लेंसेज को यूज़ करने में मदद करता है। Anamorphic lenses mostly high budget production, big movies वहाँ पे यूज़ होती हैं, और उस सेटअप में अगर आपके कैमरा में वो एनामॉर्फिक सपोर्ट नहीं है तो फिर आपको अपने फ्रेम को प्रॉपरली फ्रेम करने में बहुत दिक्कत आती है। तो अच्छी बात यह है कि पैनासोनिक ये मोड कैमरा के अंदर बिल्ट इन है, आपको कोई अलग से असिस्ट, कोई मॉनिटर लगाने की जरूरत नहीं है, आप कैमरा में डायरेक्टली एनामॉर्फिक लेंस लगा के बिल्कुल कॉम्पैक्ट सेटअप रख के आप अपना एनामॉर्फिक लेंस के साथ शूट कर सकते हो। ये ऑप्शन आपको FX3 में नहीं मिलेगा।
एक और छोटा सा चेंज, और उसी अपडेट में इन लोगों ने एनामॉर्फिक मोड भी ऐड कर दिया है, तो FX3 में आपको एनामॉर्फिक मोड भी देखने को मिल जाता है।
अगर हम इमेज स्टेबलाइजेशन की बात करें तो FX3 यहाँ पे आपको अप टू 5.5 स्टॉप तक का इमेज स्टेबलाइजेशन देता है, वहीं पे जो Panasonic S5X, 2X है ये आपको 6.5 स्टॉप तक का इमेज स्टेबलाइजेशन देता है। और यही नहीं, पैनासोनिक अपने एनामॉर्फिक मोड के अंदर भी स्टेबलाइजेशन देता है, जो कि नॉर्मली बहुत सारे कैमरा नहीं देते। तो मतलब अगर आप एक एनामॉर्फिक लेंस लगा के शूट कर रहे हैं और आप गिम्बल नहीं यूज़ करना चाहते किसी कारणवश, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कैमरा आपको एनामॉर्फिक लेंस सपोर्ट भी दे रहा है और साथ में आईबिस भी दे रहा है, ताकि आप दोनों काम एक साथ कर पाओ बिना किसी टेंशन के और हाई क्वालिटी कंटेंट निकाल पाओ। पैनासोनिक S5 में आपको एक ओपन गेट मोड भी मिलता है, जो कि 4K और 5.9K में काम करता है। क्लाइंट बोल रहा है कि भाई मेरे को ये यूट्यूब की वीडियो बनानी है, लेकिन मेरे को इसमें से टिकटॉक की रील भी निकाल के देनी है। उस टाइम पे आपका जो ओपन गेट है ये बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि ये थोड़ा सा फोर बाई थ्री एस्पेक्ट रेशो का फ्रेम निकालता है, हाइट ज़्यादा होती है, तो आप उसी कंटेंट में से वर्टिकल वीडियो भी निकाल सकते हो और हॉरिजॉन्टल वीडियो भी निकाल सकते हो और आपका मतलब बहुत फ़ायदा हो जाता है। FX3 में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं आता है। पैनासोनिक में आपको लाइव स्ट्रीम का भी बहुत बढ़िया ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मतलब आप up to full H D sixty P तक लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। आप डायरेक्टली अपने कैमरा को चाहे तो कंप्यूटर से कनेक्ट कर लो, कोई कैप्चर कार्ड की ज़रूरत नहीं है, और या फिर अपने कैमरा के साथ स्मार्टफोन कनेक्ट कर लो और हॉटस्पॉट बना के आप ऑन द गो रास्ते में चलते चलते हुए लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। FX3 में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता फिलहाल, अभी तक तो नहीं था। अब अगर सोनी ने किसी फर्मवेयर के थ्रू ऐड कर दिया हो तो मैं कह नहीं सकता। अगली चीज़ है डायनेमिक रेंज, और दोनों कैमरों की जो डायनेमिक रेंज है वो ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है। दोनों कैमरा फुल फ्रेम है, बहुत बढ़िया colour science four two two ten bit colour capture करते हैं और डायनेमिक रेंज भी ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है। लेकिन एक और बढ़िया चीज़ है जो आपको पैनासोनिक S5 में मिलेगी, वो FX3 में नहीं मिलेगी, और वो है E V F, electronic view finder. ये बहुत ही यूज़फुल होता है, Filmmaking में भी बहुत यूज़फुल होता है, क्योंकि जब आप EVF के थ्रू अपना कॉम्पोजिशन, अपना फ्रेम बनाते हैं तो बेसिकली आपको एक पूरा बॉक्स मिल जाता है। आप सारे आसपास की चीज़ों को ब्लैक आउट कर देते हैं और आप सिर्फ अपने फ्रेम पे ध्यान देते हैं। दोनों ही कैमरा पावर बैंक से पावर डिलीवरी का ऑप्शन के साथ आते हैं। जहाँ पे FX3 है उसमें अगर आप पावर बैंक लगाएंगे तो वो कैमरा चलाता रहेगा, लेकिन बैटरी चार्ज नहीं होगी, बैटरी आपकी वहीं पे वहीं रहेगी जितनी भी है। वहीं पे जो अपना पैनासोनिक है इसमें अगर आप पावर बैंक लगाएंगे तो वो आपका कैमरा भी चल रहा होगा और साथ में बैटरी भी चार्ज होती रहेगी। तो ये एक प्लस पॉइंट है। FX3 में अगर आपने पावर बैंक निकाला और अगर आपकी बैटरी जीरो है तो आपके कैमरा गया। अगला है लो लाइट परफॉर्मेंस, और हमको पता है कि सोनी अनडिस्प्यूटेड किंग है अगर लो लाइट परफॉर्मेंस की बात आ जाए, और FX3 भी बिल्कुल सही है, उसमें आप रात को एक एक लाख ISO में शूट हो, दिन को रात बना दो, कोई टेंशन ही नहीं है। Panasonic on the other hand ये नहीं कहेंगे कि इसके I S O low light performance ख़राब है, आप मतलब लगभग 20 से पच्चीस हज़ार ISO तक में भी क्लीन वीडियो निकाल सकते हैं, और मेरे को लगता है प्रैक्टिकली इससे ज़्यादा जाने की हमको कभी ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अगला है आपका सॉफ्टवेयर सपोर्ट। इस मामले में पैनासोनिक सोनी से माइल्स आगे है, मतलब सोनी सॉफ्टवेयर सपोर्ट के नाम पे कुछ नहीं देता। For example A seven S three इतना इनका फ्लैगशिप कैमरा, इतना टाइम हुआ हुआ लॉन्च हुए, ठीक है, एक फोकस ब्रीदिंग कंपनसेशन का इनका फीचर आया था जो ए सेवन मार्क फोर में आया था, वो आज तक इन लोगों ने सॉफ्टवेयर के उससे उसमें भेजा ही नहीं वापस, उस कैमरे में कभी आ ही नहीं पाया। ये वहीं पे अगर पैनासोनिक की बात करें तो पैनासोनिक का जो पीछे हिस्ट्री रहा है, बैकग्राउंड रहा है, वो कुछ ऐसा रहा है कि वो अपने कैमरों को भर भर के नए नए फीचर डालते हैं। दूसरा है लेंस सपोर्ट। सोनी किंग है मार्केट का क्योंकि उसका सबसे बड़ा लेंस सपोर्ट है। मतलब सोनी के अपने लेंस को छोड़ दें तो थर्ड पार्टी की बात करें, थर्ड पार्टी की के लेंस मैन्युफैक्चरर भरे पड़े हैं मार्केट में। सेवन आर्टिसन, सिग्मा, टैमरॉन, तकीना, ठीक है, और सैमयंग, आप नाम लो और हर कोई सोनी के ई माउंट का लेंस बना रहा होगा। तो इस वजह से सोनी में चीप लेंस के ऑप्शन बहुत आराम से मिल जाते हैं मार्केट में, और ये इसका एक बहुत स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। लेकिन अब क्योंकि पैनासोनिक का ऑटो फोकस अब चेंज हो गया है और ये भी धीरे धीरे मार्केट पकड़ेगा, तो आने वाले टाइम में आपको पैनासोनिक में भी आपको थर्ड पार्टी ऑप्शन मिल जाएंगे। ऑलरेडी सिग्मा ने पैनासोनिक के लिए लेंस बनाना शुरू कर दिया है। तो अभी तक हमने जो जो चीज़ें देखी है उसमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि FX3 आपका लो लाइट परफॉर्मेंस के मामले में, ठीक है, और स्लो मोशन वीडियो के मामले में और थर्ड पार्टी लेंस के मामले में पैनासोनिक से काफ़ी आगे है। लेकिन बाकी सारे मामलों में पैनासोनिक सोनी से बहुत आगे है। अगर कोई बंदे के पास FX3 लाइक बजट है और वो उतना बजट लेके अपने कैमरे पे खर्च करना ही चाहता है, तो हम ये देख लेते हैं कि आप उस पैसे में पैनासोनिक के साथ जाके आप क्या-क्या ले पाओगे और सोनी के साथ जाके आपको क्या-क्या मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने दो ऑप्शन रखे हैं। पहले ऑप्शन में आप कैमरा बॉडी ले सकते हैं, ऑडियो अडेप्टर ले सकते हैं, एक सैमसंग की टी सेवन ड्राइव ले सकते हैं, एक केज ले सकते हैं जिसमें कि हैंडल भी लगा होगा और SSD holder भी होगा। साथ में एक मॉनिटर ले सकते हैं फील वर्ल्ड का F6। आप एक लेंस ले सकते हैं पैनासोनिक का, पैनासोनिक का एस माउंट का fifty M M F one point eight, दो एक्स्ट्रा बैटरीज आ जाएंगी, Weebill 3S Gimbal आ जाएगी और वायरलेस लेव माइक आ जाएगा। तो बेसिकली जितने पैसों में आपका FX3 के सिर्फ बॉडी और हैंडल आएगा, उतने पैसों में आपका कैमरा का पूरा सेटअप रेडी है कॉर्पोरेट स्टाइल के इंटरव्यू कैप्चर करने के लिए। यहाँ पे अगर आप पैनासोनिक के साथ जाते हैं, आप सपोज करो कि भाई आपको ऑडियो चाहिए ही नहीं, आपको ऑडियो से कोई मतलब नहीं है, ऑडियो के लिए और लोग हैं, आप अपने कैमरे में ऑडियो वाला काम नहीं करते हो, तो फिर मैं आपको एक दूसरा ऑप्शन देता हूँ। आप कैमरा की बॉडी ले सकते हैं, सैमसंग की टी सेवन ड्राइव ले सकते हैं, एक टी बी की केज ले सकते हैं जिसमें हैंडल होगा, SSD holder होगा, मॉनिटर ले सकते हैं F6, और यहाँ पे आप दो लेंस ले सकते हैं, एक ले सकते हैं fifty M M F one point eight और दूसरा ले सकते हैं पैनासोनिक का ही चौबीस से एक सौ पाँच, twenty four to one O five F four lens. आप दो बैटरी ले लेंगे और वीबल की गिम्बल ले लेंगे, और ये इसका अगर आप टोटल प्राइस देखेंगे तो लगभग चार लाख दस हज़ार, मतलब आपके बजट से सिर्फ दस हज़ार ऊपर निकल गया। तो इसको आप ऐसे मानिए कि अगर आप दस हज़ार ऊपर डाल लें तो आपका पूरा एक Filmmaking सेटअप मिल रहा है आपको, जिसमें आपको दो lens, gimbal, extra battery, SSD, cage सब कुछ मिल रहा है। और यहाँ पे अगर हम FX3 के साथ जाएं तो अगेन सिर्फ आपको बॉडी मिल रही है, जिससे अभी आप शूट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपको शूट करना है तो आपको सबसे पहले तो लेंस लेना पड़ेगा। लेंस लेते ही आपका बजट एकदम हिल जाएगा, गड़बड़ा जाएगा पूरा। और अगर आप एक प्रोफेशनल फिल्म मेकर हैं जो प्रोफेशनल प्रोजेक्ट शूट करते हैं, रॉ वीडियो बहुत कैप्चर करते हैं, तो उस केस में अगर आप FX3 लेते हैं तो भाई FX3 का जो 4 लाख का बजट है वो तो अलग रख दो और अस्सी हज़ार ऊपर से और निकाल लो एटमस निंजा के, तो चार लाख अस्सी हज़ार लगा के, लगा के आपके पास सिर्फ कैमरा की बॉडी और एटमस निंजा आएगा, लेंस अभी और नहीं आ रहा है। अगर आपको एक दो लेंस और लेने पड़े तो डेढ़ दो लाख का खर्चा ऊपर से और लगा दो, तो बेसिकली आपका जो कैमरा सेटअप है वो छः लाख के आसपास, सात लाख के आसपास पहुंच जाएगा, और तो भी वो उतना नहीं हो पाएगा जितना कि पैनासोनिक के S5 में आपको सिर्फ 4 लाख के अंदर मिल पा रहा है। तो there is a huge difference. और फीचर्स की बात करें तो यार ऑब्वियसली पैनासोनिक में जो फीचर्स मिल रहे हैं आपको, दुनिया जहान के असिस्ट सपोर्ट मिल रहे हैं, आपको शटर एंगल मिल रहा है, आपको एनामॉर्फिक लेंस सपोर्ट मिल रहा है, आपको एक्सटर्नल रिकॉर्डिंग मिल रही है SSD में, ठीक है, और आपको, अ, EVF मिल रहा है बहुत बड़ा, आपको PHOTOGRAPHY फीचर मिल रहे हैं, 30 फ्रेम पर सेकंड का फास्ट बर्स्ट स्पीड मिल रहा है, सुपर रेजोल्यूशन मोड के आप एक फोटो छियानवे मेगापिक्सल के निकाल सकते हो। मतलब इतना कुछ मिल रहा है यार, इतना कुछ देख के मेरे को लग रहा है कि अगर कोई FX3 की तरफ जाएगा तो क्यों जाएगा FX3 की तरफ। अब आज की डेट में स्पेशली एक तो वो लोग जाएंगे जिनको पैनासोनिक के इस कैमरा के बारे में नहीं पता है, दूसरा अगर आपको पैनासोनिक के इस कैमरा के बारे में पता है, इसकी प्राइसिंग पता है, उसके बाद भी अगर आप FX3 की तरफ जाना चाहते हो तो उसका सबसे बड़ा कारण ये हो सकता है कि आपके पास शायद पहले ही सोनी का बहुत सारा लाइनअप है, सोनी के तरह तरह के लेंसेज हैं और अब आप उसमें इन्वेस्टेड है, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है वहाँ जाने का। सो, यही दो सिनेरियो हैं, इसके अलावा तीसरा कोई सिनेरियो नहीं है। अगर आपके पास इन दोनों सिनेरियो में से कुछ नहीं है तो मेरे को लगता है कि आपको पैनासोनिक की तरफ आंख बंद करके जाना चाहिए। दैट्स इट. आज की वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, ये मेरे पर्सनल व्यूज़ थे। आप मेरे को बताइएगा कि आप मेरे विचार से सहमत हैं या नहीं सहमत हैं। अगर मैंने कहीं पे कुछ गड़बड़ चीज़ बता दी है, आपको लगता है कि वो सही नहीं है, तो प्लीज़ मेरे को कॉमेंट करके बताइएगा, मेरे को ठीक करिएगा, मेरे को अच्छा लगेगा। और दैट्स इट, जल्दी मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो लेके, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। I will see you soon, bye bye.